एक बहुत बड़े गड़ी तक ये हुए हेरो हेरो नौबार फेल हुए स्कूल में कितनी वहार एसा कोई महात्मा वेठा जो नौबार फेल हुआ हो नौबार फेल हुए पिताने कहा ये पढ़ाई बंद का तेरे बसकी नहीं है तू नहीं हो सकता प्रस नौबार फेल चल पसु चरा उठा डंडा गाए चरा बेस चरा तू पास नहीं हो सकता तेरे भाग में पास हो ना लिखायी नहीं है उसने का या लगता तो ऐसा है कि यह में पास नहीं हो सकता नौ बार फेल हुआ कि less एक दिन बैठा था अपने घर में, एक चीटी को देख रहा है, चीटी चड़ रही है, गिर रही है, चड़ रही है, गिर रही है, फिर चड़ती है, फिर गिरती है, फिर चड़ती है, फिर चड़ती है, हेरो ने कहा यार यार ये, गिनू तो कितनी बार चड़ रही है, उस दि पागल एक है नौबार फेल हुआ है बोले नौबार हुआ हूँ ना अभी 90 बार वांके है बोले क्या मतलब भूले वो चीटी सौमी बार उपर चड़ी है मैं तो अभी नौई बार फेल हूँ 90 बार वापने का पागल 90 बार में 90 साल लग जाएंगी तू मर जाएगा दुचीटी की बराबरी अरे बोले कुछ भी हो जाए अभी तो 90 बार मुझे पास होना एक बात लग जाए आदमी को तो जिंदगी बदल जाया करती है एक बात में जीवन के सूत्र मिल जाते हैं बोले 90 अभेवार तो भी और पढ़ना है मुझे बहुत जित्की पिता से पढ़े लिखे मालू है दस्वी वार में वो बच्चा पास हो गया और वो सबसे बड़ा गड़ी तक बन करके खड़ा हो गया उसकी किताबें मैथामेटिक्स में चला करती है ध्यानों रखिए इतना महान गड़ित के बना उसके जैसा गड़ित के सवाल हर करने वाला दुनिया में दिखाए आदमी ठक जाता है आदमी हार जाता है आदमी अपनी सोच से हार जाता है एक बात बताएए दो पहलवान लड़ रहे हैं दोनों के दाव पेंच एक से हैं कुस्ती लड़ रहे हैं दोनों है अन jejum से निवेदन है दौनओं लड़ रहे हैं एक से तन की हकशनि लड़ रहे हैं एक से बजन और एक सी टाकत बाले होने के बाद यह तो हारे गाना यह जीते गा क्वों हारे गा ध्यान रखना के टाकत तन की spokes है हारता वही है जो मन से आर जाएगा वह 갈व ब सही कि मन के हारे हार है और मन के जीते जीत जिसका मन हार गया वो दुनिया में कभी बिश्विजेता नहीं बन सकता है समराज सिकंदर अंतिम सास तक बिश्विजेता के सपने देखते रहां मनने बाई सपने देखिए देखना चाहिए बिना सपनों के जिन्दगी कभी आगे नहीं बढ़ा करती है होसलों के साथ जिन्दगी को जीओ मेरे भाई बिपत्यां आएंगी जीवन में बिपत्यां जो होती है बिपत्यां जो होती है वो पार्ट आफ लाइफ है आदमी की जीवन में जीवन का एक हिस्सा है बिपत्या पार्ट आफ लाइफ है और बिपत्यों में अपने आपको समालना आर्ट आफ लाइफ हुआ करती है मेरे भाई सबसे बड़ी कला हुआ करती है मुशीबतों में अपने को समाल के रखना बहुत बड़ी कला हुआ करती है पार्ट आफ लाइफ बनाओ पार्ट आफ लाइफ को ध्यान रखिए जीवन की एक कला है जिंदंगी मौच से मद खबराईए मानिवर जिंदगी जीने के लिए मिली है इसे आख भद्या की भट्री में मत जोगिए पुरी जिन्दा दिली के सांख जिंदगी को जीने का प्रियास करिये जियो भूत आनन्द है इस जिन्दगी में बच्चों पर इतने पढ़ाई का प्रेसर मच डालो बच्चोय गो बच्चों की कामेयवी देखना है या काब公ल बध्यान रखना आफ कामेयवी के पीछ जोड़ते हैं काबलियत का ध्यान नहीं रखते हैं बच्चों को कामियाद भले ना बनो लेकिन बच्चों को काबिल जरूर बनाईए ध्यान रखिए कोई जरूरी नहीं है इतना प्रेसर मट डालो कि तुमारे बच्चे आत्महत्या करने को तैयार हो जाए अपने विचार उन पर मदला दिये उनके घ्यान की छंता को देखिए बरना माबाप इतना प्रेसर डालते हैं और जब रिजल्ट आता है तो हमारे घर का चिराग अपने हाथों से फासी के फंदे लगा कर दुनिया से विदा हो जाया करता है ध्यान रखिए राज पाठ छिन भी जाये तो बनवास में राम लक्षमन सरगो जैसा जीवन जी करके दिखा दिया करते हैं जिन्दगी को जियो पूरी आसा से जियो पूरी विश्वास से जियो आज मत्या के अंदे कुए में छलांग मत लगाओ यदि आज ऐसे विचार मेलाओं से मेरा निवेदन पूरुशों से मेरा निवेदन है बड़ी बिनमरता के साथ जब अपने उपलब्धियों पर अकड़ हो तो अपने उपर वालाओं को देखना इस दुनिया में हमारे भी बाप बैठे हुए हैं ध्यान रखना हमने क्या कमाया है टाटा विर्ला वालों को देखना उनके आगे अपनी कोई आउकात भी नहीं है उनके चोकीदार की हैसियत नहीं है अपनी रिलाइस बंदू इतना कमाया है उनने जब अकड़ पैदा हो तो उचे वालों को देखना और जब निरासा पैदा हो तो अपने से नीचे वाले को देखना जिन्दगी तुमारी आनंद में परिवर्तित हो जाएगी मेरे पास इतना है ईश्वर में इतना दिया है ऐसे भी लोग हैं जिनके पास चार छट चार दिवार और एक छटवी मौजूद नहीं है ध्यान रखिए मानने बार बहुतिक असफलता है और भौतिक सफलता है जब भौतिक सफलता है आदमी को जीवन दे नहीं सकती है तो भौतिक असफलताओं को जीवन लेने का कोई अधिकार भी नहीं हुआ करता है जीवन को जीओ पूरी जिन्दा दिली के साथ जीओ हर हाल में जीओ जैसा भी जीवन आए ध्यान लगता माता पिता डांट दे बच्चों को गुष्चा कर दे तो यह मत सोचना कि मेरे बाप ने मुझे डांट दिया मेरी मा ने मुझे डांट दिया बच्चों से मेरा निवेदन है सासू डांट दे तो बहु आवेश में ना आ जाए वो इतना सा सोच ले एक विचार बना ले कि यार माबाप नहीं डांटेंगे तो हमें कौन डांटेगा यह डांटने का ह सक्त हमने दुनिया में माबाप को रखना है सोच लो बड़ी तसली मिलेगी हमारे उपर अनुसासन कौन रखेगा फिर भो नहीं डाटेंगे तो कौन डाटेगा और बड़े बुजर्गों से निवेधन हैं बच्चे बेटियां बहुं गलती कर दें तो डाटने से पहले सोचन बच्चे गल्ती नहीं करेंगे तो कौन गल्ती करेगा आपका घर चुकी बच्चों से ही तो गल्तिया होती है बहु से ही तो गल्तिया अरे आई है बच्ची है शसराल से आई है हो गई गल्ती उसके लिए इतना तमासा खड़ा करने की क्या जरूरत जीवन को सुखी बनाने की छोटी छोटी सी बाते हैं यह आपकी जिंदगी को बदलके रख देंगे पलटके रख देंगे गल्तियां तो बच्चों से ही होती हैं बड़े सोच लें बच्चे तो गल्ती करेंगे ही करेंगे और बच्चे सोच लें माँबाप तो डाटेंगे ही डाटेंगे जिंदगी को स तो दुनिया में काटे ही काटे हैं, फूलों पे नजर होगी तो दुनिया में फूल ही फूल हुआ करते हैं, मानने बर, निवेदन है आपसे, पूरे जिन्दगी को होसले से जीने का प्रयाद, हर हाल में गियो, एक साधू थे, अपनी वाद समाप्त करता हूँ, कुटिया में आस्रम में रहेगी, संत ने कहा मजा आ गया, ये गाए मेरे आस्रम में रहेगी, बुले चेले चपाटी थे, बड़े खुश हुए, गाए आ गई, गाए आ गई, कल से दूद पियेंगे, दही वनेगा, छाच मिलेगा, मावा मिलेगा, बहुँश हुए, संत ने गाई की आँ पागल दिमाग खराब में रहे गाए गाए अब दूद कहा मिलेगा, इँ मावा कहां मिलेगा, चाच मिलेगा, संत ने कहा एक तरफ गया वो दूद और मावा, अरे गाए गई तो गोबर उठाने की जंजडवी हमारे पास से, चली गई, अब कहां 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 इस लेकिन तुमारी जिंदगी निरासां में जाती है गुलाब का पोधा ये सोचता है ये सोचता है कि मैं नारीयल के पेड़ की तरह बढ़ा हो जाऊँ है अब बाजू में लगा है अब वो सोचे मिझे नारीयल का पेड़ बना दे अब गुलाब का पोधा कैसे पेड़ बन जाएगा पेड़ इसलिए दुखी है कि वो सोचता है यार गुलाब जैसे फूल मुझे में आ जाए गुलाब जैसे जिन्दगी दुखी हो जाएगी एक जगह मैंने देखा अरे गुलाब का पेड़ अपनी मस्ती में जूम रहा है नारीयल का पेड़ अपनी मस्ती में जूम रहा है मैंने एक सादू से पूछा बताओ ये अपनी मस्ती में ये अपनी मस्ती में क्यों है ये इ अपनी मष्थी मेरी मेरी भाई पूनम्की रात का जो सौंदर है ना कभी-कभी अमावस मे बड़ी सुंदर लगा करती है मेरे भाई जदि अमावस की रात रात ना होगी तो उनम का सौंदर ये कौन जान पाएगा, यदि जीवन में दुख नहीं होंगे, तो सुख का स्वाद, एक बात बता, यदि इस जिन्दगी में सुखी सुख होता, दुख नहीं होता, तो क्या करते हैं, बताए, सब को सुख, सब सुखी सुख, अब कोई बोले, ये छोटी उंगली, ये बड़ी उंगली, ये बीच की, अरे, भाई, क्या दिक्कात है, अब ये एक बात बताए, यदि पांचों उंगली भगवान एक सी बना देता, तो क्या करते हैं आप, कल्प ना करो, कभी सोचते हो, ये पांचों उंगली एक सी हो जाती, तो ना लिखने का आनंद ले पाते, ना खाने का आनंद ले पाते, सामान उठाते नहीं वनता, ध्यान रखना, हर उंगली का अपना-पना मत्त हुआ करता है, अंगुठा है और अनामी का है, तभी आप इससे कुछ लिख सकते हैं, ध्यान रखिए, ये बीच की उंगली है, ये ध्यान रखना, ये बीच की उंगली सबसे बड़ी हुआ करती है, ये उंगलियां भी इसके जैसी बड़ी होने का ख्वाब देख ले, तो ये दुखी हो जाएंगे, ये अनामी का है, ये नहीं होगी, तो सिंदूर कहां से लगाओगे, और तिलक कहां से लगाओगे, विचाएंग एक बार इन उंगलियों में जगडा हो गया, अंगूठा बोला, मैं सबसे बना, बोले क्यों, बोले देखो, बात तो देखो, ये अंगूठा है, दिखाएंदे रहा है, ये अंगूठा, लेकिन ऐसा बदकिस्मत है, कि अंगूठा ये है, अंगूठी ये पेहनती है, इसके पास नहीं आती अंगूठी, इसके पास आती, ये चार अंगूठी पेहनती है, मेरे बिना चारों उंगलियों तुम लोग कुछ नहीं कर सकती हो तुम्हारा कोई अस्तित नहीं है तरजनी ने का एक इसका मतलब मैं नहीं होंगी तो तुम दिखाओगे किसे यह तो दूसरों पर उठती उंगली अपने पर उठती नहीं है दूसरों पर मुलियां उठाने की जरुवत पड़ेगी मैं तयार घड़ी हो बड़ी ने का है मैं सबसे बड़ी हो अनामी का ने का चार्ट कायकी सबसे बड़ी है मैं नहीं होंगी तो तेरा कोई अस्तित नहीं बचे छोटी राली चुपचाप खड़ी थी बहन तू भी यहीडता हूँ अनुठा लगाता हूँ तू क्या sign करेगा तरजणी ने का मैं मैं नहीं होंगी तो पेन कहां से पकड़ देगा तो वीच वाली ने चले तेरे में ताकत मिरे स使用 आया करती है चिंगली ने कहा देखो छोटी वाली ने मेरे पास कुछ नहीं है मैं सबसे छोट पीछे खड़े, भ्यान रखी, प्रिनाम करोगे तो छोटी वाली, जो जुकना जानता, जो प्रिनाम करता, वो सबसे बड़ा हुआ करता, किसी से छमा मांगो, देखो लड़ने में तो तरजनी तुम तयार रहती हो, लेकिन जब माफी मांगी जाती है, तो मैं सबसे आगे, ख जरूरत है, इस दुनिया में बैसे की भी जरूरत है, और इस दुनिया में सूद्र की भी, सूद्र नहीं होंगे ना, तीन दिन हड़ताल करने, जीना मुस्किल हो जाएगा, मेरे भाई त्यान रखी, सबका अपना महत्त है, अपने अपने में राजी हो जाओ, राजी है हम जिसमें तेरी रजा है, यहां तियू भी वाह है, वाह है, कबीर का जोपड़ा, एक दिन बेश्या के कोठे के सामने बना दिया गया, बेश्या को बड़ी परेशानी होई, कबीर को कोई परेशानी नहीं थी, संतों को क्या परेशानी, परेशानी तो संतों से दुनिया को है कवीर अपनी भक्ती करता था राम नाम भजन में लीन रहता था बेश्या को डिस्टर्ब हो गया रोज बेश्या के कोठे में धोलक बजती तबले पर थाप पड़ती घुम्रूओं की आवाज आती और जब घुम्रूओं की आवाज और धोलक की थाप पड़ती कवीर कवीर उ लोग बेश्या के कोठे में जाते क्या और कवी Means का भजन सुनते कवीर के पास जाकर करम बैठ करब दये का। कि कवीर तो मेरा धंड़ा छे पट कर देंगा है लोग आते थैं को मुने पूरी पींदर करदे तो मेरा तो खाना रात हो जाएगा बेश्या ने अपने यारों से कहा कि जा आज रात को कबीर का जोपड़े में आग लगा दो जला दो रात को रात हुई बेश्या के यार गए कबीर के जोपड़े में आग लगा दी घास पूस का जोपड़ा धूदू करके जलने लगा कबी तो यह जोपड़ा तु कितना चाहता है मेरा राम मुझे कितना प्यार करता है क्योंकि जब जोपड़ा था ना तब तुझे दिक्कत होती थी मुझे देखने में अब जोपड़ा हटा दिया आओ अपन सामने से दीदार करेंगे भीच की दीवार खत्म हो गए मजाग हरी भज में डाल दिया मजा अब खुलके आकास को देखेंगे चांद सितारों का सौंदर्य देखेंगे बहुत कुछ हुआ कभीर बात बलत बदल गए किसमत को बदलने में जाद ध्यान रखना सो साल में किसमत जरूर बदलती है ध्यान रखना ऐसा कोई नहीं जिसकी किसमत ना बद पर्दे की आग वेश्या के कोठे तक पहुंच गई उस आग ने पर्दे जनाना सुरू कर दिये पर्दे जल रहे हैं साजवाद जलने लगे धोलक फट गई हार्मोनियम जल गया वेश्या उठी यह क्या हो गया मेरा कोठे में आग लगई मेरी जिन्दगी भरकी कमाई समिट् बहुत परिसान होई वेश्या कोई बुझाने वाला नहीं उस रात को उसके कोठे की आग सवेरे तक कोठा जल जल के धुआ हो गया दोड़ी दोड़ी गई कभीर के पाद कभीर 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 तो भगवान की राम धुन में लगे हुए है अरे कभीर उठाओ देखो यह क्या हो गया है कभीर भगवान के भजन में लिए मेरा हरी मेरा परमात्मा मेरे राम बड़ी क्रपा है बड़ी महर्मानी है तुम्हारी वेश्या ने कहा कभीर तेरे तो आगे पीछे कोई नहीं है तू तो सादू अकड़ फकड़ है मेरी तो जिंदगी भर की कमाई करके राख हो रहा है मेरा कोठा बचाले कभीर बचाले कभीर ने कहां इसमें मैं क्या कर सकता हूं भूले कभीर मुझे माप कर मैं प्राश्चित चाहती है अरे किस माप का प्राश्चित भूले तेरा कोठा जलवाया था मैंने किस से मेरे यारों से कभीर ने का मैं क्या करू तू मेरी अपराधिन है ही नहीं तेरे यार ने मेरा जोपड़ा जला दिया मेरे यार ने तेरा कोठा जला दिया ये तो दो यारों की लड़ाई है तेरी मेरी तो कोई बात है ही नहीं ना तेरी गल्ती ना मेरी गल्ती तेरे यार ने मेरा जोपड़ा जलाया तो मेरे यार ने तेरा कोटा ये दो यारों की लड़ाई है अब देख बेस्या किसका यार दमधार है देख मेरा यार दमधार है या तेरे यार जो कल यार तेरे साथ घूमा करते थे तेरे लोग आज एक भी तेरे पास नहीं है आज जोपड़ा चलने के बार मेरा हरी मेरे पास हमेशा से मचूद है प्यान अर्ट की बहरा मतीवालों यारी करो तो ऐसी करो जिसका यार दमदार हो उस से दोस्ती करो मेरे भाई ऐसे यारों से क्या दोस्ती करना जिन्दकी मेरे आनंद में जी हूँ सूरत में मेरे भक्त ओम प्रकास बाबुजी अब इस दुनिया में नहीं है मैं भीलवाडा में कहीं था रात पता चला कि उनकी फैत्री में आग लग गई धूरू करके फैत्री जल गई मेरे पास मेरे स्टाप के पास फोन आए कि बाबुजी की जोपड़ी बुरी मील जल गई है कपड़ों की वो जिन सरणम की अध्यक्ष थे उस समय बाबुजी की फोन पर स्पीकर कोल के बात हुई मैंने का बाबुजी ये जो मील जल गई आपकी जो कहा है आप कहा हूं सामने खड़ा हूं मेल जल रही है कपड़े की आप कुछ नहीं कर रहें क्या करना मालाज कर भी क्या सकता हुं मैं तो बुझा नहीं सकता हुआ बुझाने वाले अपना गांग कर रहे हैं मैं अपना काम कर रहा हुआ है क्या हुआ कुछ नहीं माराज चिंता मत करो आपका हाथ हमारे सिर पर है ऐसी दस मेल फिर खड़ी करने की मैं ताकत रखा करता हूँ वह आद्मी कमजोर नहीं पढ़ा वो शक्सियत कमजोर नहीं पड़ी होसले है मारा आपका सिश इतना कमजोर नहीं है दो मील क्या ऐसी और भी जल जाए तो भी मेरे मन में कोई फरक पड़ने वाला नहीं है मेंने का बाबुजी आप उस समय क्या महसूस कर रहे थे जब वो मुझसे मिलने आए गए है पतजर है सावन फिर आएगा मैं फिर हरा हो जाओंगा ध्यान लग्ये कपड़ा ही तो जला है मेल ही तो जली है मेरे हुसले तो नहीं जली है ना आपको विश्वास नहीं होगा छे महिने में बाबुजी ने दूसरी मेल खड़ी कर दे उसी जगहें पर जाकर माने बाबुजी